Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों डेली जीके क्विज में आप सभी का स्वागत है और ये पाँच से सात मिनट की वीडियो होती है जिसमें मैं आपको TOP 10 GK के ऐसे क्वेश्चन कवर कराता हूं जो कि एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो आप इस सेशन को पूरा एंड तक देखिएगा और कितना स्कोर रहता है आपका नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, Unacademy प्लस के बहुत सारे बेनिफिट हैं, जैसे कि पर्सनल गाइडेंस आपको मिल जाती है, live classes, structure courses, unlimited access, test analysis, expert guideline और स्टडी मटेरियल और स्टडी प्लान, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको Unacademy प्लस पर मिल जाती है। और तो आप Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करके कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं किसी भी एग्जाम की। SSC, bank, railway, UPSC, UPSSSC, defence, DRDO, police, patwari, सभी एग्जाम आप कवर कर सकते हैं। और जब भी आप सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करें, याद रखिएगा कि आपको Unacademy के सभी सब्सक्रिप्शन के लिए स्टडी टेन कोड अप्लाई करना है, जिससे कि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। बाकी देखिए, SSC का CGL और CHSL के लिए थर्ड नवंबर से एक सफलता बैच स्टार्ट हो रहा है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। Complete batch on general study जो कि SSC के सभी एग्जाम के लिए, ये भी थर्ड नवंबर से स्टार्ट हो रहा है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, अगर आप अभी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करके कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। और इस सेशन को पसंद आने पर लाइक करना भूलिएगा मत। और शुरू करते हैं आज की इस शॉर्ट वीडियो को। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में कच्चा रेशम मुख्य रूप से उत्पादित होता है? जल्दी से बताइए। दोस्तों कच्चा रेशम जो है वो मुख्य रूप से उत्पादित होता है कर्नाटक में। कहाँ पर? Karnataka is the right answer. ठीक है, चले दूसरा क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट पर पहली बार सफलतापूर्वक चढ़ाई की गई किस वर्ष में? Mount Everest was successfully climbed for the first time in, तो पहली बार सक्सेसफुली क्लाइंब की गई थी 1953 में, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन का आंसर आता है तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा, ठीक है, इससे आपको पता चलेगा कि 10 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हो। और इस शॉर्ट क्विज में आप अपना स्कोर जरूर देख लिया करें, क्योंकि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन होते हैं और आपको अपना लेवल भी पता चल जाता है कि अभी कहाँ पर स्टैंड कर रहे हैं, कितनी तैयारी की ज़रूरत है अभी हमें। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा हेली धूमकेतु भारत में दिखाई देता है? तो हेली धूमकेतु जो है ये एवरी 76 ईयर, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, 76 ईयर बाद ये दिखाई देता है, यानी कि हर छिहत्तर साल बाद ये दिखाई दे, देता है दोस्तों हेली धूमकेतु भारत में। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित क्रिकेटरों में से कौन Bonaventure of a flashing blade नामक उपन्यास के लेखक है?
आंसर बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सर गारफील्ड सोबर्स, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि बर्फ का घनत्व पानी से कम होता है। निम्नलिखित में से विशालकाय हिमालय किस हिस्से के पानी से ऊपर रहते हैं? तो ice float on water because density of ice less than the water. Out of the following what part of the icebergs remain above water, यानी कि आपको बताना है जो आइसबर्ग जो दिखते हैं ना, है ना, उसका कौन सा हिस्सा ऊपर दिखाई देता है। तो एक बटा दस दोस्तों, यानी कि दस में से कुल एक ही हिस्सा बाहर दिखाई देता है, बाकी पानी के अंदर मतलब होता है मोस्टली पार्ट। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवांशिक जानकारी में संग्रहित है। तो genetic information is store in DNA. ठीक है, तो right answer is option A, यह भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, पृथ्वी का अकर्णिक प्राकृतिक संसाधन है। तो इनऑर्गेनिक जो है वो natural resource of the earth is mineral fuels, यानी कि खनिज ईंधन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये आपको याद रखना है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें आयरन की मात्रा अधिक होती है? Which of the following has higher iron content. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ग्रीन वेजिटेबल्स में। ठीक है, which of the following has high iron content, तो हरी सब्जियों में ज़्यादा आयरन होता है। ठीक है दोस्तों, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन नहीं रहा है, जो आज तक पाकिस्तान का प्रधानमंत्री रहा ही नहीं है, और इन चारों ऑप्शन में वो है, कौन सा है, जल्दी से ऑप्शन बताइए। देखिए आयूब खान को छोड़ के बाकी ये तीनों जो हैं ये पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रह चुके हैं, तो यहाँ पे राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है, हरारे की राजधानी है, Harare is the capital of, Harare is the capital of, तो Harare is the capital of Zimbabwe, तो राइट आंसर इज डी. ये आपको याद रखना है दोस्तों, हरारे किसकी राजधानी है, जिम्बाब्वे की, ये आपको याद रखना है। दस में से कितने सही हुए जल्दी से बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। वीडियो पसंद आई है प्लीज़ लाइक कर दिया करें। चलिए नेक्स्ट और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट हैं और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.